हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे इस वीडियो में। मैं हूं दिनेश कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel English study point. आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर लेकर के आया हूं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, The Waste Land की summary आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो यदि आप यूपी PGT की तैयारी कर रहे हैं या फिर एनटीए NET-JRF की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपकी हेल्प करेगी ही करेगी। और इसके अलावा यदि आप TGT या फिर LT ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपने सिलेबस को चेक करिए। हो सकता है आप यूपी से बाहर कहीं से देख रहे हो तो आप अपने सिलेबस को ज़रूर चेक करिए। जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, यदि आपके सिलेबस में t s Eliot हैं तो ये वीडियो आपकी हेल्प करेगी। यहाँ पर आपको दो Websites मिल रही हैं, ये दोनों मेरी खुद की Websites हैं। आप बेटर स्टडी के लिए इनको विजिट कर सकते हैं और आप अपने प्लान के अनुसार पेजेस को देख सकते हैं और बेटर स्टडी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक सन मिल रहा है जो कि 2021 है, यानी 2021। ये इस वीडियो के बनाने का ईयर है, इस बुक से इसका कोई रिलेशन नहीं है, पहले ही जान लीजिए। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा हम मीनिंग भी क्लियर कर दें। The waste land वैसे भी क्लियर हो रहा है, लैंड है जो कि वेस्ट है, अर्थात बंजर भूमि जो अनउपजाऊ है, जिसमें फर्टिलिटी नहीं है। ठीक है, तो एक ऐसी बंजर भूमि जो आप यहाँ स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये ज़मीन तो है लेकिन इसमें कुछ भी उगा नहीं है, कोई घास, कोई पेड़ पौधा कुछ भी नहीं है, ये एक तरह से ये ऊसर है। ठीक है, तो इसी तरह के बंजर भूमि से मतलब है। अब आपको बता दें कि जो The Waste Land poem है ये किसके द्वारा लिखा गया, तो, तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं t s Eliot के द्वारा लिखा गया है poem the waste land. इनका पूरा नाम है थॉमस स्टर्न्स इलियट, नोट कर लीजिए। हाँ, यदि आप नोट बनाने के शौकीन हैं तो वीडियो को बीच में पास करके नोट बनाते रहिए। यदि आप नोट बनाना नहीं चाहते हैं तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर वीडियो को पांच बार देखिए। ये पांच बार आप दो दिन, चार दिन, ये सप्ताह के गैपिंग पर देख सकते हैं। जिस दिन आप पांच बार देख लेंगे सारे पॉइंट्स आपके माइंड में सेट हो जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस वीडियो को जब आप देखेंगे तो आपको क्या बेनिफिट होने वाला है, यानी ऑब्जेक्टिव्स क्या है इस वीडियो के, मैंने ये वीडियो क्यों बनाया है। तो पहला आप देख पा रहे हैं, आपको summary देना है The Waste Land का। ठीक है, बहुत अच्छे से मैं चाहता हूं कि आपको summary दे दूं थोड़े शब्दों में, लेकिन बहुत सटीक, बहुत सॉलिड summary मिल जाए आपको। ठीक है, दूसरा क्या है, आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल जाए इस poem के, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको मिल जाए, तैयार हो जाए। ठीक है, तीसरा क्या है कि आप poem का बहुत अच्छे से तैयारी कर ले जाएं।
चौथा जो पॉइंट है मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको देना चाहता हूं वो है कि आपको कंडीशंस मालूम पड़ जाएं वर्ल्ड की इन द नाइनटीन सेंचुरी, यानी नाइनटीन सेंचुरी में क्या कंडीशन था वर्ल्ड का, इससे आप परिचित हो जाएं। पांचवा पॉइंट जो मैं आपको देना चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से वो है कि इसमें कितने सेक्शंस हैं। The waste land जो पोएम है ये कई सेक्शंस में डिवाइडेड है, तो आपको पता चल जाए कितने सेक्शन हैं और उनका क्या नेम है। अगला जो पॉइंट है, आप बहुत अच्छी तरीके से जान पाएंगे कि t s Eliot के ऊपर हिंदू उपनिषद का और भगवान बुद्ध के द फायर सरमन का क्या इफेक्ट रहा है, क्या प्रभाव रहा है कि ये अपने पोएम में इनका उदाहरण जरूर दिए हैं हिंदू उपनिषद से और बुद्ध के द फायर सरमन से। ठीक है, तो ये सभी चीज़ें इसमें आपको मिलने वाली हैं। तो आगे बढ़ते हैं और पोएम को शुरू करते हैं, summary देखना शुरू करते हैं। तो the waste land, एक बार फिर से आपको बता दें, अनुपजाऊ भूमि जिससे कुछ भी अब प्रॉफिट होने वाला नहीं है, बेकार है, उससे कोई भी गेनिंग नहीं की जा सकती है। ठीक है, यूजलेस जिसे हम कह सकते हैं। पोएम लिखा गया है t s Eliot के द्वारा। एक बार फिर से इनका नेम सुन लीजिए, थॉमस स्टर्न्स इलियट। ठीक है, तो यहाँ मैं मेन मेन पॉइंट्स बताऊंगा। वैसे ये पूरा पीडीएफ तैयार किया गया है मेरे द्वारा, लंबा है, तो यदि मैं पूरा लाइन टू लाइन यदि आपको दूंगा तो, तो बहुत ही ज़्यादा समय लग जाएगा। यदि आप इसका पूरा स्टडी करना चाहते हैं, जितने भी टेक्स्ट आपको इस वीडियो में नज़र आ रहे हैं, यदि आप इसको टेक्स्ट के रूप में अध्ययन करना चाहते हैं तो आप मेरे वेबसाइट को ज़रूर विजिट करिए। वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और साथ ही साथ यहाँ आई के बटन में भी आपको मिल जाएगा। आई का बटन आप देखिए, यहाँ आपको लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके आप ज़रूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। The waste land जो पोएम है ये बहुत महत्वपूर्ण पोएम मानी जाती है ट्वेंटीथ सेंचुरी की। समझ लीजिए ट्वेंटीथ सेंचुरी की पोएम है, बहुत ही महत्वपूर्ण पोएम है और ये बिलोंग करती है the modern age से। पॉइंट आप नोट करते रहेंगे। एक बार फिर से आपको बता दें, ये कंपोज्ड है t s Eliot के द्वारा और ये पब्लिश हुआ, यानी the waste land publish हुआ दिसंबर 1922 में। पब्लिकेशन डेट आप जरूर ध्यान दीजिए, दिसंबर 1922।
और ये ऐसे जो लिखा गया है इसका मेन थीम क्या है, t s Eliot ने क्यों लिखा, क्या देना चाहा सोसाइटी को अपने पोएम के माध्यम से, वो हम देख लेते हैं यहाँ पर। t s Eliot ने माना कि जो वर्ल्ड था वो हैज़ डिनाइड और इग्नोर्ड द स्पिरिचुअल लाइफ, कि उस समय की दुनिया जो नाइनटीन्थ सेंचुरी का वर्ल्ड था, जो नाइनटीन्थ सेंचुरी की दुनिया थी, वो स्पिरिचुअल लाइफ को बिल्कुल से खो चुकी थी। यानी people living in the nineteenth century have lost the spiritual faith and according to the poet the world became the wasteland without spiritual interest, without true love, without honesty. तो ये सभी चीज़ें हैं जो नाइनटीन सेंचुरी के लोग बिल्कुल से खो चुके थे। तो यही मेन थीम है t s Eliot का इस पोएम को कंपोज करने का, कि लोग अपने मॉरल वैल्यू को खो चुके थे, क्या अच्छा है क्या बुरा है खो चुके थे। उन्हें बस अपना टेम्परेरी जो क्षणिक प्रॉफिट है उसी पर ध्यान था। और t s Eliot का मेन थीम क्या था इस पोएम को कंपोज करने का? तो मेन थीम था कि उस समय की दुनिया, उस समय के लोग अपने स्पिरिचुअल वैल्यू, मॉरल वैल्यू को खो चुके थे, यानी वो इमोरल हो चुके थे। कहें तो लस्ट में सेक्सुअल इंटरेस्ट उनका बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था, ट्रू लव में बिलीव नहीं करते थे, डिसऑनेस्ट हो गए थे, टेम्परेरी एंड क्विक प्रॉफिट पे ज़्यादा ध्यान देते थे, ह्यूमन रिलेशनशिप बहुत ही निम्न स्तर का हो गया था। तो ये सभी चीज़ें उस समय की थीं जो वर्ल्ड वॉर के जस्ट बाद की थीं। तो जो इफेक्ट रहा था सोसाइटी पर वो बिल्कुल बदल चुका था। तो उसी को मेन थीम बनाते हुए इस पोएम को लिखा है t s Eliot ने और उसको वेस्टलैंड करार दिया है कि नाइनटीन सेंचुरी का जो वर्ल्ड था वो वेस्टलैंड बन चुका था। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं कि ये कैसे हुआ था और ये क्यों वेस्टलैंड हुआ, ये पूरा आपको मिलेगा इस summary में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये poem the waste land combination है the legend of the holy grail, इसका कॉम्बिनेशन है, और फिशर किंग, इन दोनों का कॉम्बिनेशन है the waste land. आपको आगे जिक्र भी मिलेगा। और इसमें ढेर सारे इल्यूजन्स लिए गए हैं वेस्टर्न कैनन से, बुद्धिज्म से और हिंदू उपनिषद से। ठीक है, तो ये जो पोएम है the waste land एक कलेक्शन है इल्यूजन्स का, और ये बहुत से बाहर के जो उपनिषद हैं, जो ग्रंथ हैं, जो ऐसे ही नैतिक मूल्यों वाली पुस्तकें हैं, वहाँ से लिया गया है उदाहरण। और t s Eliot ने इसको कंबाइन करके एक बहुत ही इफेक्टिव पोएम तैयार किया the waste land. ठीक है, अब यहाँ पर मेन पॉइंट आए हैं, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ आपको बताया जा रहा है कि जो The Waste Land poem है t s Eliot के द्वारा लिखा गया, ये फाइव सेक्शंस में डिवाइडेड है। फाइव सेक्शंस देख लीजिए। पहले सेक्शन का नेम है the burial of the dead, दूसरे सेक्शन का नेम है अ गेम ऑफ चेस, तीसरे सेक्शन का नेम है द फायर सरमन, चौथे सेक्शन का नेम है डेथ बाय वाटर और फिफ्थ सेक्शन का नेम है व्हाट द थंडर सेड। ठीक है, तो एक बार फिर से मैं कहता हूँ स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में आपकी तैयारी में अच्छे से काम आएगा। तो ये हुआ फाइव सेक्शंस और उनके नेम। तो इस वीडियो में मैं आपको बता दूं सिर्फ फर्स्ट सेक्शन ही मैं दूंगा, यानी फर्स्ट सेक्शन की summary आपको मिलेगी इस वीडियो में, क्योंकि वीडियो लंबी ना हो इसलिए। जो बाद के सेक्शंस हैं उसके लिए मैं टू वीडियोस और बनाऊंगा, यानी फर्स्ट सेक्शन के बाद सेकंड एंड थर्ड का कंबाइन करके एक video and fourth and fifth section का कंबाइन करके एक वीडियो। तो इस वीडियो के बाद आपको टू वीडियोस और मिलेंगी। तो यदि आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपने और मेरे वीडियोस की ज़रूरत है आपको, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लीजिए ताकि मेरी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो चलिए फर्स्ट सेक्शन को देखते हैं। फर्स्ट सेक्शन का नेम एक बार पुनः हम देखते हैं, the burial of the dead. In the first section, हम पहले सेक्शन की बात करें तो ये सेक्शन आपको बताता है कि जो कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड था, यानी नाइनटीन्थ सेंचुरी का जो वर्ल्ड था, उसमें लाइफ नहीं थी, यानी उसका जो लाइफ था वो लाइफ होते हुए भी डेथ के समान था। ठीक है, तो यहाँ पर विरोधाभास है, आप इसको समझिए कि लोग जीवित तो थे लेकिन उनकी मॉरल वैल्यू मर चुकी थी, उनकी स्पिरिचुअलिटी मर चुकी थी, यानी उनमें कोई आध्यात्मिकता नहीं थी। तो ऐसे मानो जिनका कोई मॉरल वैल्यू ना हो, जानवर जैसे बिहेव करने लगे हों, तो ऐसे आदमियों का जीवित होना मरे हुए के समान होता है। तो यही कवि कहना चाहता है कि वो जो उस समय की दुनिया थी वो वेस्टलैंड बन चुकी थी। आगे हम देखते हैं, It is a living death for man for lost faith in spiritual vision. वही चीज़ मैंने आपको बताया कि ऐसे आदमी जिनकी आध्यात्मिकता में रुचि नहीं रही हो, आध्यात्मिक नहीं रहे हों, ठीक है, उनकी मॉरल वैल्यू मर चुकी हो, ऐसे लोग जीते जी मरे हुए के समान होते हैं। अब यहाँ पर जो रेड लाइंस आपको मिल रही हैं, ये बहुत ही गोल्डन लाइन है इस पोएम की, इस पार्ट की।
Love has degenerated into lust and sex. यहाँ पर आपको मिल रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बड़ी बात कह रहे हैं कि इस समय की दुनिया बदल चुकी थी। इसके पहले की जो दुनिया थी वो लोग लव में बिलीव करते थे, उसमें सेक्स और लस्ट का बहुत ज़्यादा पार्ट नहीं हुआ करता था। ठीक है, ये लस्ट और सेक्स होता था लेकिन वो बेस्ड होता था लव पर, लव था तो होता था। अब ये है लस्ट और सेक्स है तो फिर लव है, ऐसा दुनिया ने बदल लिया है अपने आप को। और दुनिया में अब ये चीज़ें यानी ट्रू लव आपको देखने को नहीं मिलती हैं, लोग इसी के पीछे भागते हैं। ठीक है, तो ये डिजनरेट कर दिया है लव को। नाइनटीन सेंचुरी की बात हो रही है। अगली लाइन देखते हैं, love has lost its proper function and is no longer a source of life and vitality. ये भी लाइन बहुत महत्वपूर्ण है। लव को सोर्स माना जाता है लाइफ का, ठीक है, लेकिन प्रेजेंट समय में, आज के समय की बात नहीं कर रहा हूं मैं, कंटेम्प्रेरी यानी नाइनटीन सेंचुरी की बात कर रहा हूं। कभी प्रेजेंट समय की बात कर रहा है कि प्रेजेंट समय में जो लव है अब वो सोर्स नहीं रहा लाइफ का और वाइटलिटी यानी जीवन शक्ति का, तेजस्विता का। इसमें बहुत ही फोर्स होता है, बहुत पावर होता है लव में, लेकिन वो सब अपना पावर खो चुका है। ठीक है, It introduces the diverse theme of disillusionment and despair. तो वो जो सिचुएशन है उस प्रेजेंट समय का, कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड का, वो एक थीम क्रिएट करता है। एक नहीं, उसमें तमाम थीम्स मिल जाएंगे, लेकिन वो थीम्स रहेंगे डिसइल्यूजनमेंट की, मोहभंग की और डिस्पेयर, निराशा की। ठीक है, तो उस समय आपको डिसइल्यूजनमेंट और डिस्पेयर देखने को मिलेगा। ये summary है फर्स्ट पार्ट की। जब आप फर्स्ट पार्ट का अध्ययन करेंगे किताब लेकर के तो आपको यही सब नजर आएगा। और इसका जो टाइटल है, टाइटल आपको क्या मिला था? The burial of the dead. ठीक है, तो ये टाइटल लिया गया है बरियल सर्विस से, वो भी एंग्लिकन बरियल सर्विस से, यानी अंग्रेजों की जो बरियल सर्विस हुआ करती थी वहां से इसका नेम लिया गया है। और कभी आपको बताना चाहता है कि जब स्प्रिंग का महीना आता है, बसंत ऋतु आती है, तो जीवन प्रस्फुटित होता है, चाहे वो पेड़ पौधों में हो चाहे जीव जंतुओं में हो। बहुत ही सुनहरा, बहुत ही आनंददायक और प्लेजेंट वेदर होता है और सीजन होता है स्प्रिंग का। ठीक है, लेकिन कवि जो है वो बताता है कि April is the cruellest month because April is the month of rebirth and joy. इस चीज़ को आप ध्यान दीजिए, स्प्रिंग का महीना आ गया है, अप्रैल का महीना है, और अप्रैल के महीने को Month of rebirth and joy माना जाता है पुनर्जन्म का, यानी इसमें सभी चीज़ें नई कोपलें निकलती हैं, पेड़ में नए पौधे जन्म लेते हैं, ठीक है। तो जीव जंतुओं के लिए बहुत ही प्लेजेंट वेदर होता है, ठीक है, सीजन होता है। लेकिन यहाँ पर लेकिन क्यों लग रहा है, but as the land is waste, क्योंकि अब धरती ही अनुपजाऊ हो गई है, तो वेदर से क्या फ़र्क पड़ता है, ज़मीन में कोई पौधा उग ही नहीं रहा है, कोई पेड़ है ही नहीं है धरती पर, तो स्प्रिंग बसंत ऋतु आने से क्या होगा, कोई फूल खिलेगा, आम में बौर आएंगे जब आम का पेड़ ही नहीं है, ठीक है। मतलब यहाँ कहने का ये है कि लोग तो थे, पेड़ पौधे भी थे, सब कुछ था, लेकिन मॉरल वैल्यू नहीं थी। तो मॉरल वैल्यू ना होने के कारण उस समय के मानव की भी कोई वैल्यू नहीं थी। अप्रैल का महीना आ रहा है, रिवर्थ और जॉय का महीना है, वो कोई आनंद नहीं देता है, ठीक। ये कहने का मतलब है यहाँ कवि का। आगे बता दें कि ये जो सेक्शन है, first section the burial of the dead, इसमें कभी आपको फोर विग्नेट्स देता है, शब्द चित्र आपको मिलते हैं, ठीक है। ये सारे के सारे आपको इसी पार्ट में देखने को मिलेंगे, यानी चार पार्ट हैं इस सेक्शन के, ठीक है। उन चारों पार्ट का हम इसमें डिटेल में अध्ययन करेंगे। आगे आपको मिलेगा कि जितने भी पार्ट हैं, चारों पार्ट हैं, चारों पार्ट में आपको डिफरेंट स्पीकर्स मिलेंगे। कोई स्पीकर आता है, अपनी बात कहता है, ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा इसमें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और इसका फर्स्ट पार्ट देखते हैं। मैंने अभी कहा इसके चार पार्ट हैं, फर्स्ट सेक्शन के चार पार्ट हैं, तो हम फर्स्ट पार्ट की बात कर रहे हैं यहाँ पर। इसमें एक स्पीकर आता है और अनआइडेंटिफाइड पर्सन रहता है, वो अपरिचित व्यक्ति रहता है, आता है। मॉडर्न पर्सन है, modern person, contemporary person, contemporary world का, नाइनटीन सेंचुरी का, और वही हाव भाव सब कुछ, स्पिरिचुअलिटी नहीं है। कॉफ़ी का शौकीन है, कॉफ़ी पीता है और विशेष लोगों से बातें करता है और इस तरह से अपने घंटों बिताता है वो। बाद में अपना परिचय, जो वक्ता है, जो स्पीकर इस पार्ट में आया, अभी अनआइडेंटिफाइड था, अपना परिचय देता है किस रूप में, काउंटेस मैरी लैरिक। मैरी लैरिक ये जर्मन प्रिंसेस हैं और यही हैं वक्ता इस पार्ट की। ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन बन सकता है कि फर्स्ट सेक्शन के फर्स्ट पार्ट में कौन स्पीकर है, तो मैरी लैरिक हैं, जर्मन प्रिंसेस हैं, ठीक है। इसमें जो डिफ़िकल्ट वर्ड हैं, मुझे लगता है जो आपको मीनिंग हिंदी में पता होना चाहिए, वो मैं यहाँ पर लिख दिया हूँ। आप ध्यान से देखेंगे तो सारी हिंदी आपको मिलती रहेगी।
और ये मैरी लैरिक इस पार्ट में आती हैं, वक्ता के रूप में आती हैं, तो क्या बताती हैं? अपने बचपन की कहानी बताती हैं कि वो कितनी एक्स्ट्रावेगेंट थी, कितनी खर्चीली थी वो। और यहाँ पर T S Eliot my past जो लिखा गया है काउंटेस मैरी लैरिस के द्वारा, यही मैरी लैरिक के द्वारा लिखा गया है। 1913 ईस्वी में माई पास्ट लिखा गया और इनकी क्या है, ऑटोबायोग्राफी है, आत्मकथा है इनकी मैरी लैरिक की। तो वहाँ से t s Eliot ने यूज़ किया है, कुछ पार्ट लिए हैं माई पास्ट से t s Eliot ने इस पोएम में। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब हम आगे चलते हैं, सेकंड पार्ट को देखते हैं। पह-, पहले पार्ट में हमने देखा कि मैरी लारिक आती हैं, अपना परिचय देती हैं और अपने बारे में बताती हैं, उनकी आत्मकथा वहाँ आपको देखने को मिलती है। ठीक है, अब सेकंड पार्ट देखते हैं, सेक्शन फर्स्ट पार्ट सेकंड। ये सेक्शन आपको डिस्क्रिप्शन देता है very dry dusty and desolate world का। इसमें आपको The Waste Land का परिचय मिलेगा, जहां सब कुछ सूखा सूखा सा है, धूल युक्त है और सुनसान उजाड़ है, ये अकेलापन फील होता है, वहाँ कोई नहीं है ऐसा लगता है। A girl who was known as the hyacinth, यहाँ पर एक लड़की हाइसिंथ के फूल प्राप्त करती है अपने लवर के द्वारा। एक साल पहले बहुत खुश थी। हाइसिंथ एक प्रकार का फूल है जिसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है और उसको हाइसिंथ मान लिया गया। Tells herself neither living nor dead, यहाँ पर इसको ऐसे प्रस्तुत किया जाता है कि अब वो ना तो जीवित है ना मरी हुई है। एक दिन जब वे हाइसिंथ के बगीचे से लौटे तो ना वो मृतक था और ना ही जीवित था। तो यहाँ पर जो उसका लवर है उसको प्रेजेंट किया जाता है कि वो ना मरा हुआ था और ना ही जीवित था। ठीक है, तो इस पार्ट में ये आपको एक लव स्टोरी मिलती है। ठीक है, यहाँ पर ट्रेजिक लव स्टोरी है। कहने का मतलब है यहाँ पर नैतिक मूल्य, और सबसे बड़ी बात इस पार्ट में आपको क्या देखने को मिलता है, इस पार्ट में सबसे पहले यही देखने को मिलता है कि लव क्या चीज़ है, पहले लव क्या हुआ करता था और प्रेजेंट समय में लव के रिक्वायरमेंट क्या है। आपके पास क्या होगा तो लव करेंगे, आपके पास ब्यूटी होनी चाहिए, फिजिकल अट्रैक्शन नंबर एक होना चाहिए, ठीक है। और लोग अट्रैक्ट होते हैं for sexual entertainment, for sexuality and for lust. ठीक है, इसमें आपको बहुत अच्छे से समझाया गया है इस पार्ट में। तो ये हुआ दूसरा पार्ट। अब हम तीसरे पार्ट में आते हैं। तीसरे पार्ट में मैडम सोसिस्ट्रेस मिलती हैं जो टैरोट कार्ड देख करके भविष्य बताया करती हैं। इसमें पूरा खेल यही मिलेगा भविष्यवक्ता का, मैडम सोसिस्ट्रेस का। और ये प्रेडिक्ट करती हैं, लोगों का भविष्य बताती हैं टैरोट कार्ड से।
और ये जो भी भविष्यवाणी करती हैं उनकी भविष्यवाणी लेटर के जो पार्ट हैं इस पोएम के उसमें आपको देखने को मिलता है। ठीक है, ये थर्ड पार्ट हो गया। अब चौथा पार्ट है यानी सेक्शन फर्स्ट का पार्ट फोर, इसमें अनरियल सिटी का जिक्र मिलता है। कवि t s Eliot ने बहुत अच्छे से प्रेजेंट किया है अनरियल सिटी, जिसे हम कह सकते हैं सपनों की दुनिया जो अनरियल है। और इसमें लंदन शहर को पेश करते हैं t s Eliot और बताते हैं वहाँ पर काफ़ी रस है और जो सिविलाइजेशन है वो डिस्ट्रॉयड हो चुकी है बाय डेथ, मृत्यु के द्वारा। जो लोग जीवित हैं वो भी मृत के समान हैं, सिविलाइजेशन तो बिल्कुल रह ही नहीं गई है। Crowd walk and sear the ground in front of their feet. और जो युद्ध हुआ था, युद्ध के बाद की जो स्थिति थी वो यहाँ पर शेयर की गई है। ठीक है, वो कंडीशन शेयर किया गया यहाँ पर। और जो लोग पहले से थे, युद्ध के पहले जो लोग बहुत ही मॉरलिटी रखते थे, काफ़ी सिविलाइज थे और मॉरल वैल्यूज़ उनकी बहुत हाई थे, ऐसे लोग अब मार दिए गए हैं, उनकी डेथ हो चुकी है, वो दफना दिए गए हैं इन चर्चेज में। ठीक है, चर्चेज में वो दफना दिए गए हैं। तो ऐसे में क्या होता है, कभी आगे पूछने की कोशिश करता है, ये जानने की कोशिश करता है कि जहाँ वो दफनाए गए हैं, यहाँ आप देखिए, the speaker ask a person about corpses planted in the garden. यहाँ आपको मतलब है कि जो लोग वैल्यू वाले थे, मॉरल वैल्यू जिनकी हाई थी, उन सबको युद्ध में मार दिया गया है, उनको दफना दिया गया है। तो क्या जिनको मार दिया गया है उनके, उनका रिवर्थ हुआ? यहाँ पर जो प्लांटेड हैं, आर दे स्टार्टेड स्प्राउटिंग, क्या उनमें से प्रस्फुटन हुआ है, नए पौधे उग रहे हैं, मतलब उनमें उनका कहीं पुनर्जन्म हुआ? जिसके जैसे एक व्यक्ति मॉरलिटी वाला इंस्पायर हो जाए तो दूसरा मॉरलिटी वाला जन्म लेना चाहिए। सोसाइटी में मॉरलिटी मरनी नहीं चाहिए, ये चीज़ होना चाहिए, ये t s Eliot कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक ऐसे शहर दिखाया जाता है जहाँ मॉरलिटी नहीं है, रस है, सब लोग भाग रहे हैं, किसी अंधी चीज़ को खोज रहे हैं। क्या है वो? बस टेम्परेरी एंड क्विक प्रॉफिट है, लॉस है रिलेशनशिप का, ह्यूमन रिलेशनशिप नहीं है। ये सभी चीज़ें आपको इसमें मिलेंगी। आप ध्यान से देखिए, आपको लग रहा होगा मैं ज़्यादा बता रहा हूँ, नहीं, मैं बहुत कम बता रहा हूँ। पोएम लॉन्ग है, ये सभी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो सेक्शन सेकंड और सेक्शन थर्ड की summary मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। तो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ताकि मैं मोटिवेट होकर के नेक्स्ट वीडियो ज़रूर बनाऊं। और अभी तक आपने, एक बार फिर से मैं कहता हूं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आपको लगता है कि मैं आपके लिए अच्छी वीडियोज़ बना पाता हूं, तो वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूं आप तक ज़रूर पहुंचे। लास्ट में दोस्तों एक बार मैं और कहना चाहता हूं कि यदि आप बेटर स्टडी करना चाहते हैं तो आप मेरी Websites को ज़रूर विजिट कर, तो आप मेरे यहाँ पर दिए गए लिंक के द्वारा मेरे एंड्रॉयड ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं जो कि प्ले स्टोर का ऐप है, English Study Point name से है। आप लिंक पे क्लिक करेंगे, आप तुरंत प्ले स्टोर पर पहुंचेंगे, वहां से आप मेरे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको ऐसी वीडियोस, ढेर सारी वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ज़रूर चेक करिए और पूरी वीडियो ज़रूर देखिए। ये कोई सजेशन है, कोई फीडबैक है तो आप बिल्कुल दीजिए, आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जोश नई ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।